हेलो गाइस, मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं JavaScript के एक program की जो किसी भी Number का फैक्टोरियल फाइंड करके आपको देगा। तो गाइस फैक्टोरियल क्या होता है पहले आपको ये समझना है, उसके पीछे का लॉजिक समझना है, फिर हम लोगों को उसको प्रोग्रामेटिकली इंप्लीमेंट करना है। तो फैक्टोरियल क्या होता है? फैक्टोरियल जो होता है वो किसी भी Number को डिवाइड करके देखता है, यानी किसी भी Number को वन से लेकर उस Number तक खुद तक डिवाइड करके देखता है कि किस किस Number से वो Number कंप्लीटली डिविजिबल हुआ, यानी रिमाइंडर में जीरो आया है। जैसे आप एग्जांपल में देख सकते हो, यहाँ लिखा है ट्वेल्व, मैं वन से लगाकर ट्वेल्व तक इसको डिवाइड करके देखूंगा और मैं देखूंगा कि रिमाइंडर में जीरो आ जाना चाहिए। रिमाइंडर में क्या आना चाहिए? जीरो आना चाहिए। जैसे ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व होता है, रिमाइंडर में जीरो आता है। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व होता है, रिमाइंडर में जीरो आता है। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर में जीरो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। इस तरीके से रिमाइंडर में जीरो अगर आता है तो वो Number क्या कहलाता है? फैक्टर कहलाता है। कौन फैक्टर कहलाता है? One two three four six, twelve के क्या है? फैक्टर है, और ट्वेल्व खुद भी अपना फैक्टर है। वन और वो खुद Number हमेशा फैक्टर होगा ही होगा। तो अगर आप बात करो फिफ्टीन की, तो वन और फिफ्टीन, फिफ्टीन के factors होंगे, फिर थ्री और फाइव भी फिफ्टीन के factors होंगे। तो अभी इस चीज को हमको क्या करना है, एक program में इंप्लीमेंट करना है। तो इस चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए हमको सिंपल सा लॉजिक लगाना होगा, और लॉजिक में हम क्या करेंगे, एक लूप चलाएंगे। बट उससे भी पहले आप यूजर से लोगे एक Number और यूजर को बोलोगे कि प्लीज एंटर अ Number. तो प्लीज एंटर अ Number के लिए हम ये क्या करेंगे, प्रॉम्प्ट। प्रॉम्प्ट का मतलब क्या होता है, आप यूजर को एक प्रॉम्प्ट खुलवा कर बोलते हो कि वो कुछ डेटा एंटर करे। तो please enter a number. Okay, तो यूजर ने एक Number एंटर कर दिया आपके पास। अब आप क्या करोगे, वन से लगाकर काउंटिंग शुरू करोगे और उस Number तक काउंट करोगे बार बार। सबसे पहले क्या होगी, आपकी काउंटिंग चलेगी। तो मैं चलाऊंगा फोर, और फोर में मैं काउंटिंग जो है वो मैं ले लेता हूँ where I, I is equal to मैं क्या करूंगा वन, और वन से शुरुआत करना है काउंटिंग को, और चलाना कब तक है, तो less than equals to number तक चलाना है। कब तक चलाना है, less than equals to number. इसका मतलब क्या हो गया, यूजर ने डाला सपोज फाइव, तो one two three four five तक चलना है। यूजर ने डाला सपोज टेन, तो one two three four up to ten तक चलना है, और हर बार प्लस प्लस चलना है। तो इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इधर कंसोल में डॉट लॉग देखेंगे और काउंटिंग प्रिंट करेंगे। तो कंसोल डॉट लॉग मैंने आई किया, ये क्या करेगा, आई आपके लिए यहाँ काउंटिंग प्रिंट करके देगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर आ, ये कंसोल मेरा ओपन हो गया इधर साइड में, और मैंने यहाँ से यूजर को बोला एक Number एंटर करने के लिए। तो यूजर ने सपोज डाला इधर टेन, तो ये देखो यहाँ पर टेन तक की काउंटिंग चल गई है, टेन तक की काउंटिंग चल गई। अब मेरे को क्या करना होगा, तो मुझे ये करना होगा कि मैं हर बार यहाँ डिवाइड करवाऊंगा कि if, if में हम चेक करेंगे कि जो Number यूजर ने डाला था उसको जब डिवाइड किया जा रहा है किसी भी आई से, आई के किसी भी Number से, यानी यूजर ने डाला था फाइव और आई में जब भी काउंटिंग चल रही है वो है वन, तो क्या फाइव को वन से डिवाइड करने पे जीरो आ रहा है, तो उसको चेक करने के लिए हम लोग लगाएंगे number mod I is equal to equal to zero. यानी जब Number को आई से डिवाइड किया तो Number क्या है, फिक्स है, आई क्या है, चेंज हो रहा है लूप में। Number को जब आई से डिवाइड किया तो क्या जीरो आया, अगर जीरो आता है तो इसका मतलब क्या है कि रिमाइंडर जीरो आता है, क्योंकि ये जो Number मॉड आई है वो आपको एग्जैक्टली निकाल के क्या दे रहा है, रिमाइंडर। और इधर आप चला दोगे कंसोल में डॉट लॉग, तो कंसोल डॉट लॉग में आपने प्रिंट कर दिया आई, तो यूजर को पता चल जाएगा कि ये क्या है, उसका एक फैक्टर है, किसका, जो यूजर ने Number डाला था उसका फैक्टर है। अगर नहीं होता है तो आपको कुछ भी प्रिंट नहीं करवाना है, लूप को ऐसे ही चलने देना है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ से वापस चलते हैं। यूजर ने डाला सपोज यहाँ पर, तो इसको रिफ्रेश करता हूँ, यूजर ने डाला टेन, तो ये देखो टेन के फैक्टोरियल्स कौन कौन है, तो टेन के factors कौन है, वन खुद फैक्टर होता है हमेशा, टेन खुद भी फैक्टर होता है, टू और फाइव, टू के टेबल में भी टेन आता है, फाइव के टेबल में भी टेन आता है। तो ये चीज हमको यहाँ से क्लियर हो रही है। अब सपोज आप कोई और Number डालते हो, जैसे मैंने डाला इधर फिफ्टीन, तो फिफ्टीन के factors कौन कौन है, तो वन थ्री फाइव और फिफ्टीन। सपोज मैंने डाला ट्वेल्व, तो ट्वेल्व के factors कौन कौन है, तो one two three four six twelve, जो हमने एग्जाम्पल में स्टार्टिंग में देखा था। और ये एक छोटा सा program है जो क्या कर रहा है, आपको किसी भी Number का फैक्टर निकाल कर दे रहा है। सो आई होप गाइस ये कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। That's it for this video, thank you so much for watching.